गोंदिया शहर के गुरुलाल चौक स्थित ऐ टू जेड महा सेल की दुकानों में 18 मार्च की शाम साढ़े पाँच बजे के दौरान भीषण आग लग गई, जिसमें लाखों रुपए का माल जरकर खाक हो गया।
यह आग की लपटें शहर में दूर तक देखी गई। आग पर काबू पाने के लिए गोंदिया तिरोड़ा आमगांव से आई अग्निशामक की गाड़ियों को छह सात घंटे तक प्रयास करना पड़ा। अनुमान लगाया जा रहा है कि शॉर्ट सर्किट के कारण यह घटना हुई है। जानकारी के अनुसार धुलिवंदन का त्योहार होने के कारण दुकान में काम करने वाले सभी कर्मचारी अपने घर गए हुए थे, जिसके कारण सेल की दुकान की शटर बंद थी। अठारह मार्च की शाम अचानक दुकान में से आग की लपटें उठती दिखाई दी, जिससे सारे परिसर में खलबली मच गई। गौरतलब है कि सेल के दुकान से सटी हुई मार्केट की अन्य दुकानें एवं मकान है। त्योहार का दिन होने से सड़क पर चहल पहल नहीं थी, जिससे इस छोटे रास्ते पर अग्निशामक की गाड़ियों को आने में अधिक परेशानी हुई। इसके बावजूद देर तक प्रयास के बाद ही आग पर काबू पाया जा सका। घटना की जानकारी गोंदिया के दमकल विभाग को मिलने के बाद तत्काल वहां से अग्निशामक की गाड़ियां आग को नियंत्रण करने के लिए घटना पर पहुंची, लेकिन आग के भयानक रूप को देखते हुए अदानी पावर प्लांट लिमिटेड की फायर गोंदिया के अलावा गोरेगांव आमगांव के भी दमकल की गाड़ियां मंगवाई गई। BCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।